बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब Paper Hacker में। आज हम बात करने वाले हैं और मैं हूं सूरज राज, और आज की इस वीडियो में देखने वाले हैं हम bsc 3rd year वालों के लिए केमिस्ट्री का फर्स्ट पेपर, जो कल है एक एम जी पी उत्तराखंड यूनिवर्सिटी वाले लिए उसका पेपर होने वाला है। चाहे आप किसी भी यूनिवर्सिटी से हैं, मैं आपसे बोलना चाहूँगा कि एग्जाम से एक दिन पहले या फिर दो दिन पहले मैं दस से ग्यारह क्वेश्चन देता हूँ, वो क्वेश्चन देता हूँ जो आपके पेपर में छपते हैं। तो यार आपने आप वीडियो को देख के तो चले जाते हो, आपने वीडियो को देखा और आपका फायदा हुआ, लेकिन आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो ये तो यार गलत बात है ना। आप लोग देखते हो वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो, वीडियो को लाइक नहीं करते हो, यार इतना तो कर दिया करो, कुछ ज़्यादा तो नहीं मांग रहा आपसे, बस एक दो सेकंड का काम नहीं है बस, ठीक है। आप इतना करो यार, क्योंकि मैं आपके लिए थोड़ी मेहनत करके कर रहा हूँ, ठीक है। तो आपका भी हक बनता है कि एक छोटा सा लाइक और चैनल को सब्सक्राइब बनता है, ठीक है। तो थोड़ा सपोर्ट करो यार, सभी दोस्तों को बता दो, फैला दो सभी में कि Paper Hacker के बताए गए सारे के सारे क्वेश्चन आते हैं, एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाता। सच में याद रखिए, एक भी क्वेश्चन बाहर चला भी जाता ना तो आप उसको बना बना के कर देना, लेकिन बस मैं कहना चाहूंगा कि भाई एक दिन पढ़कर आप सत्तर परसेंट प्लस ला सकते हो, ये मैं बोल सकता हूं पक्का। और आपने लगभग दस से पंद्रह दिन पहले भी आपने कॉपी किताबें उठाई होंगी तो पचासी परसेंट प्लस का वादा तो मैंने उस वीडियो में किया होगा। आपने दस से पंद्रह दिन पहले वाले वीडियो को देख लेना, सच में वही क्वेश्चन आएंगे, वही छपेगा, कुछ बाहर से नहीं आने वाला है साथियों। चैनल को आपको सब्सक्राइब कर लेना है, दोस्तों को शेयर कर देना है। कोई भी दिक्कत है, कहीं से कोई प्रॉब्लम आ रही है यार, WhatsApp number description box में दे दिया है, आप छोटा सा एक मैसेज करो। मैं आशा करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आएगी और चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। और चलो स्टार्टिंग करते हैं इस वीडियो को, फिर मैं आपको बताता हूं, ठीक है। अब देखो ध्यान से, ये क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन आपको बैलेंस बॉन्ड थ्योरी को याद करना है, इसकी लिमिटेशन दे रखी है तो ये क्वेश्चन लॉन्ग में आएगा। लिमिटेशन का मतलब है बैलेंस बॉन्ड की सीमाएं क्या है। एक आता है एल एस वन क्या होता है, ये क्वेश्चन शॉर्ट में आता है, इस क्वेश्चन को आप रट लें क्योंकि पेपर में बनेगा। दूसरा क्वेश्चन याद करेंगे क्रिस्टल, देखो यह है क्रिस्टल फील्ड थ्योरी, जिसे हम सी एफ टी के नाम से जानते हैं। ये क्वेश्चन आप रट के जाना, लॉन्ग में क्वेश्चन छपेगा। एक क्वेश्चन आता है कार्बन धात्विक यौगिक क्या होते हैं, एक आता है कार्बन लिथियम यौगिक बनाने की विधि। ये दो क्वेश्चन है, इनमें से एक क्वेश्चन छपता है, तो मैं कहूंगा कि इन दोनों क्वेश्चनों को पढ़ के जाएं, क्योंकि आज की रात इन्हीं क्वेश्चनों को याद करना है, बाकी किसी पर ध्यान नहीं देना है, फालतू टाइम बर्बाद नहीं करना है। उसके बाद में है फास्फोजिन बनाने के प्रयोग बनाने कैसे जाती है, कहाँ प्रयोग किया जाता है और इसका क्या गुण है। उसके बाद में क्यूरी ताप क्या होता है, निकल ताप क्या होता है, इन दोनों में से एक टेम्परेचर आता है, वो भी शॉर्ट में, ये क्वेश्चन शॉर्ट में छपेगा, रट के लिए जाना। उसके बाद में एक आता है एम ओ टी, जिसे हम मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी के नाम से जानते हैं। इसके हमका बॉन्ड ऑर्डर निकालने के लिए कहता है, ये पूरा क्वेश्चन लॉन्ग में फंसता है। मैंने आपको यहाँ तीन क्वेश्चन दिए थे, valence bond theory, crystal field theory और एक है मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी। इनमें से तीन में से दो क्वेश्चन फंसेंगे, वो भी लॉन्ग में। तो मैं कह सकता हूं कि भाई यहां से आपका लगभग कह सकता हूं कि चालीस परसेंट क्वेश्चन यहीं से फंसेंगे, ठीक है। तो आप इन तीन क्वेश्चन को रट लेना, मैं आपसे बोलूंगा कि ये क्वेश्चन आ रहा है पेपर में। एक ये क्वेश्चन आप देख रहे हैं डी वन से लेकर डी नाइन तक के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास को याद करके जाना। ये क्वेश्चन कभी कभी शॉर्ट में, कभी कभी लॉन्ग में आता है और ये क्वेश्चन आपका पक्का पेपर में छपने वाला है।
एक लास्ट में क्वेश्चन कहूंगा कि H A H S A B क्या होता है, hard and soft acid and base जो होता है, उसमें मैं कह सकता हूं ये क्वेश्चन आपका लॉन्ग में भी आता है, कभी कभी शॉर्ट में भी आता है, तो इस क्वेश्चन को आप रट के जाएंगे। स्पेक्ट्रम केमिकल सीरीज को पढ़ के जाएंगे, ये क्वेश्चन शॉर्ट में छपेगा, इसको कोई हटाने वाला पैदा नहीं है आपके पेपर से, तो इसलिए कहूंगा कि भाई इस क्वेश्चन को पढ़ के जाएंगे। उसके बाद में एक क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, धातु कार्बोल कार्बोलिन्स क्या होते हैं, इनको पढ़ के जाना। सिलिकॉन्स क्या होते हैं, सिलिकॉन्स के कितने प्रकार होते हैं, ये क्वेश्चन भी आपका पेपर में छपता है, इस क्वेश्चन को रट के जाएंगे। अक्रिय गैस मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट है, अठारह इलेक्ट्रॉन रूल जिसे ई एन ए नियम भी बोलते हैं, इसकी सीमाएं पढ़ के जाना, शॉर्ट में छपेगा। और जो है कह सकते हैं हीमोग्लोबिन की संरचना क्या होती है, शॉर्ट में छपेगा, इसके कार्य क्या होते हैं ये भी पूछ लेता है। एस वन और एस एस एन वन और एस एन टू में अंतर पक्का छपने वाला है, कोई हटा नहीं सकता इसको, कोई भी नहीं हटा सकता। अम्ल अम्ल वर्षा क्या होती है, शॉर्ट में छपेगा। विटामिन्स के कितने प्रकार होते हैं, विटामिन्स के सभी प्रकारों के बारे में देख लेना, स्रोत बता देना, पूरा क्वेश्चन छपने वाला है। एक क्वेश्चन आता है आयोडीन, फास्फोरस, क्लोराइड, क्रेनियम, पूरा क्वेश्चन लॉन्ग में छपेगा, रट लेना इस क्वेश्चन को। मैग्नीशियम के क्या कार्य होते हैं, जैविक तंत्र में मैग्नीशियम के कार्य के बारे में पढ़ लेना, शॉर्ट में छपेगा। एक क्वेश्चन आपने देखे होंगे कुछ कुछ यूनिवर्सिटी में डी डी संक्रमण क्या होता है, ये क्वेश्चन छपता है। ये ये बाहर के रूल्स हैं, ये आपके गैस पेपर नोट्स में ये क्वेश्चन है तो पढ़ के जाना। हुंड का रूम, पॉली ऑफबाउ का नियम और डी ब्रोगली समीकरण के बारे में, ये तीन चार क्वेश्चन है जो आप पढ़ लेना लास्ट में, जब यदि आपके गैस पेपर में ये क्वेश्चन हो तो। एक है लास्ट में हाइब्रिडाइजेशन, संकरण जिसे कहते हैं, ये क्वेश्चन, बस इतने क्वेश्चन पढ़ के जाना। मैं कह सकता हूं कि यहां से सत्तर परसेंट आपका प्लस है। एक रात में बस यही क्वेश्चन पढ़ने हैं, ज्यादा क्वेश्चन नहीं है। मुझे पता है कि आपने पहले से ही पढ़ रखे होंगे, इन क्वेश्चन पर थोड़ा ज्यादा फोकस करना होगा, बाकी और कुछ भी नहीं है। तो आपको हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करना है, दोस्तों को शेयर कर देना है, सभी टीचर आपके जो भी टीचर आपको जो पढ़ाते हैं उन्हें भी बता दो भाई, जब आपका पेपर देने के बाद हो जाए, पेपर आपका छूट जाए, बाहर जब आने वाले हो तो कह देना कॉपी जमा हो तो भाई Paper Hacker यूट्यूब चैनल से भी जितने क्वेश्चन बताए थे वही आए हैं, इतना कह देना यार। अपने पूरे क्लास में ये बात फैल जानी चाहिए कि भाई सारे क्वेश्चन Paper Hacker के बताए हुए आए हैं। एक दिन पहले का डोज है भाई, एक दिन पहले का डोज है ये, सारे क्वेश्चन तैयार करके जाना, दोस्तों को शेयर कर देना। कोई प्रॉब्लम है यार Paper Hacker को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने एक नंबर दे रखा है अपना, आप उसमें बता देना, कोई कमेंट कर देना, कमेंट का रिप्लाई कर दूंगा, मैसेज कर देना, मुझे कॉल कर देना यार। सब सुविधाओं के लिए हम आपके लिए चौबीस चौबीस इंटू सेवन कह सकते हैं, ट्वेंटी फोर इंटू सेवन आपके लिए उपलब्ध है। तो चैनल को सब्सक्राइब करके दोस्तों को शेयर करना, कोई प्रॉब्लम है तो WhatsApp नंबर मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, बता देना यार, ठीक है।